तो जय हिंद, नमस्कार दोस्तों। अगर आप आरपीएफ कांस्टेबल एसआई की तैयारी कर रहे हैं तो आप सभी के लिए एक बड़ी खुशखबरी यहाँ पे निकल के आ रही है। अगर आप भी इसके एग्जाम डेट को लेकर परेशान हैं तो आप सभी को बता दूं, एग्जाम से पहले आप सब के लिए यहाँ पे एक बड़ा बदलाव होने वाला है आरपीएफ कांस्टेबल एसआई की भर्ती में। अगर आपने भी इसके लिए आवेदन किया था तो क्योंकि ये भर्ती काफ़ी दिनों बाद यहाँ पर निकल के आई और इसी बीच यहाँ पे बदलाव को लेकर क्या निकल के आ रहा है वो मैं आपको बताने वाला हूँ। अगर आप भी इसके एग्जाम डेट को लेकर परेशान हैं तो अभी हाल ही में एक यहाँ पे एजेंसी को लेकर आपको बात कही जा रही थी और एक पेपर कटिंग में बताया गया था कि इसकी एजेंसी का चयन यहाँ पे कर लिया गया है। आखिर एजेंसी का चयन करने के बाद आगे का क्या प्रोसेस है वो इस वीडियो में पता आपको चलने वाला है और साथ ही आपको एग्जाम डेट करेक्ट और एडमिट कार्ड के बारे में आपको जानकारी इस वीडियो में मिल जाएगी। तो अगर आप भी आरपीएफ कांस्टेबल एसआई की तैयारी कर रहे हैं तो वीडियो को पूरा देखना, तभी आपको यहाँ पे एक एक चीज़ समझ में आने वाली है। ठीक है, वैकेंसी आपकी यहाँ पे चार हज़ार छः सौ साठ है, लेकिन यही वैकेंसी बढ़कर यहाँ पे अट्ठारह हज़ार होनी है। ये वैकेंसी अट्ठारह हज़ार होनी है, लेकिन अभी तक ये वैकेंसी अट्ठारह हज़ार नहीं हुई है। लेकिन इतना कह सकते हैं कि आपके एग्जाम डेट जारी होने से पहले इस वैकेंसी को बढ़ाकर मिनिमम ग्यारह हज़ार से लेकर और मैक्सिमम अट्ठारह हज़ार तक आपकी वैकेंसी हो सकती है। और ये वैकेंसी बढ़ने के बाद उन बच्चों के लिए बड़ी खुशखबरी हो जाएगी जो बच्चे इसके लिए आज की डेट में तैयारी कर रहे हैं। ठीक है, क्योंकि इसका सिलेबस जो है काफ़ी अच्छा है, इसीलिए मैं आपको बता रहा हूँ। ठीक है, इस सिलेबस में अगर देखा जाए तो पैंतीस क्वेश्चन आप सभी के यहाँ पे रीजनिंग से आने वाले हैं और पैंतीस क्वेश्चन ही आप सभी के यहाँ पे मैथ से भी आने वाले हैं और पचास क्वेश्चन आप सभी के यहाँ पे जीएस से पूछा जाएगा, जिसमें जीके भी कुछ क्वेश्चन रहेंगे। ठीक है, और रेलवे का जो जीएस होता है वो काफ़ी अलग तरीके से होता है। अगर आपको रेलवे में सिलेक्शन चाहिए तो आपको जीएस पर अच्छा ध्यान देना पड़ेगा, क्योंकि मैथ और रीजनिंग लगभग बच्चे यहाँ पे कर जाते हैं, लेकिन उनको पचास क्वेश्चन जो जीएस आता है वो करना यहाँ पे काफ़ी ज़्यादा बड़ा मुश्किल होता है, इसलिए वो बच्चे यहाँ पे पीछे रह जाते हैं। लेकिन अगर आपको आरपीएफ कांस्टेबल एसआई में सिलेक्शन चाहिए तो आप सभी इन पीडीएफ को लेकर पढ़ सकते हैं। इस पीडीएफ में आप सभी को जीके जीएस, गणित और साथ में तर्क शक्ति, यानी बात की जाए तो जीएस के आपको इंपॉर्टेंट क्वेश्चन मिलने वाले हैं, साथ ही मैथ और साथ ही आपको रीजनिंग के क्वेश्चन दिए जाएंगे। आरपीएफ कांस्टेबल एसआई में इन्हीं तीन चैप्टर से, इन्हीं तीन टॉपिक से आपके सवाल यहाँ पे आने वाले हैं। तीन विषय से अगर आपके सवाल पूछे जाएंगे तो सारी चीज़ें आपको मिलने वाली है। और ये क्वेश्चन जो आपको पीडीएफ में दी जाएगी यह एक सिलेक्टेड प्रश्न रहने वाले हैं, प्रश्न उत्तर आपको दोनों मिलेंगे। कुल आपको चार हज़ार प्रश्न यहाँ पे मिलेंगे और आरपीएफ कांस्टेबल एसआई की भर्ती के लिए इस पीडीएफ को यहाँ पे तैयार किया गया है। और यह पीडीएफ नया रेट यहाँ पे निकल के आ चुका है एट्टी फाइव रुपीज़। ये दोस्तों बिल्कुल सही सुन रहे हैं, सिर्फ एट्टी फाइव रुपीज़ में आप सभी ये पीडीएफ पा सकते हैं, सिर्फ पचासी रुपये में। यह पीडीएफ पाने के लिए आप सभी इस व्हाट्सअप नंबर पर मैसेज करिए। इस व्हाट्सअप नंबर पर आपको मैसेज करना है, टीम आपको यहाँ पर पीडीएफ प्रोवाइड करा देगी एट्टी फाइव रुपीज़ पे करने के बाद। ठीक है, पे कहाँ करना है वो आपको जानकारी व्हाट्सअप पर सबको दे दी जाएगी टीम द्वारा। ठीक है, तो इसलिए आप सभी को इस व्हाट्सअप नंबर पर मैसेज करना है अगर आप सभी ये पीडीएफ लेना चाहते हैं और आरपीएफ कांस्टेबल एसआई की तैयारी जमकर करना चाहते हैं। चाहे आप आरपीएफ कांस्टेबल वाले बच्चे हो चाहे एसआई वाले बच्चे हो, दोनों के लिए यह पीडीएफ बनाया गया है। और अगर आपको टारगेट यहाँ पे है कि 120 में से मेरा 100 प्लस नंबर यहाँ पे होना चाहिए, तो पक्का आप सभी इन पीडीएफ को लेकर जरूर पढ़िएगा। आरपीएफ के स्प्रिंट बच्चे जो हैं काफ़ी ज़्यादा उन्हें इस पीडीएफ को लेकर पढ़ा है। इस बार आपकी बारी है, सारे सिलेबस को इस पीडीएफ में इंक्लूड किया गया है। टोटल यहाँ पे 4000 प्रश्न आपको दिए जा रहे हैं, प्रश्न उत्तर आपको दोनों मिलेंगे, ठीक है। तो चलिए फिर फटाफट आप सभी इस नंबर पर मैसेज करिएगा अगर आपको यहाँ पे पीडीएफ लेना है तो। चलिए ये सारी चीज़ें यहाँ पे क्लियर हो गई। अब सबसे बड़ा मुद्दा यहाँ पे उठता है एग्जाम को लेकर। देखिए आपको बता दें, अभी हाल ही में यहाँ पे, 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 पेपर कटिंग में वायरल हो रहा था कि आपकी एजेंसी का चयन कर लिया गया है और साथ ही एएलपी के एग्जाम का जिक्र किया गया और साथ ही यहीं पे बात की जाए तो आरपीएफ की भर्ती के बारे में बताया गया। तो आप सभी को बता दूं एएलपी का भी प्रोसेस जो है लंबा है और आरपीएफ के प्रोसेस भी यहाँ पे लंबा है, क्योंकि एएलपी में टीयर फर्स्ट होगा, टीयर सेकंड होगा और आरपीएफ में भी यहाँ पे एग्जाम होगा, फिजिकल होगा, मेडिकल होगा। तो कहीं ना कहीं देखा जाए तो आप सब के लिए जो बेनिफिट रहने वाला है वो आरपीएफ वाले बच्चों को बता दें यहाँ पे, उनके लिए यहाँ पे बेनिफिट ये रहने वाला है कि नवंबर का महीना आप सबके लिए इंपॉर्टेंट है। नवंबर के महीने में आपके यहाँ पे एग्जाम हो सकते हैं। तो जब एजेंसी का चयन विभाग द्वारा कर लिया जाता है तो विभाग को सिर्फ यहाँ पे एक शेड्यूल बनाना पड़ता है कि आपके एग्जाम कब तक लिए जाएँ, ठीक है। उसके बाद जो विभाग होगा, जो आरपीएफ होगा, वो यहाँ पे फिजिकल की तैयारी शुरू कर देगा। जी दोस्तों बिल्कुल सही सुन रहे हैं, फिजिकल की तैयारी शुरू कर देगा। जब एक बार एग्जाम जो एजेंसी एग्जाम कराएगी उसको जब यहाँ पे फॉर्म भरने की जो संख्या है, जो डाटा है, वो आरपीएफ जो है एजेंसी को दे देगी। उसके बाद आप सभी का जो फिजिकल करवाने का जो जिम्मा होगा वो यहाँ पे आरपीएफ का ही होता है। तो आरपीएफ फिजिकल करवाने वाले मतलब फिजिकल करवाने की तैयारी में लग जाएगी। और जो एजेंसी का काम होगा, एजेंसी का काम यही होगा कि किन बच्चों का एडमिट कार्ड वगैरह मतलब जो भी होगा, ये सारी चीज़ें यहाँ पे एजेंसी सब कुछ शेड्यूल वगैरह सब कुछ बना लेगी कि किन बच्चों का किन सेंटर पर किस शिफ्ट में किस दिन यहाँ पे पेपर होने वाला है। ये सारी चीज़ें यहाँ पे आपका एजेंसी की सारी जिम्मेदारी होती है। और जब एजेंसी ये सारी चीज़ें तय कर लेगी तो आप सभी का आरपीएफ जो होगा वो यहाँ पे एडमिट कार्ड रिलीज कर देगा। और एडमिट कार्ड आने से पहले आप सभी को वेबसाइट पर एक नोटिस देखने को मिलेगा जिसमें बताया जाएगा कि आप सभी के एग्जाम यहाँ पे कब से होने वाले हैं। तो ये आप सबके लिए बड़ी अपडेट है कि नवंबर का महीना आप सबके लिए इंपॉर्टेंट रहने वाला है। और ये सारे प्रोसेस को कंप्लीट करवाते करवाते इनका अक्टूबर भी यहाँ पर निकल जाएगा और नवंबर के महीने में आप सभी के एग्जाम यहाँ पर शुरू हो सकते हैं। तो आप सभी यहाँ पे तैयारी में लग जाइए और एट फाइव की पीडीएफ लेकर जरूर पढ़िएगा। मैंने आपको बता दिया अगर आपको सिलेक्शन चाहिए तो। बाकी बहुत सारे बच्चों ने लेकर पढ़ा है, इस बार आपकी बारी है। अगर आप भी पढ़ना चाहते हैं तो आप जरूर एक बार लेकर पढ़ें, क्योंकि आरपीएफ कांस्टेबल एसआई के लिए ही इसे बनाया गया है, तो आप इसे एक बार जरूर लेकर पढ़ें, ठीक है। अब हम बात कर लेते हैं यहाँ पे आगे के प्रोसेस को लेकर, फॉर्म रिजेक्ट और एक्सेप्ट को लेकर। देखिए यहाँ पे लाखों की संख्या में फॉर्म जो है वो एक्सेप्ट होगा, कुछ ही बच्चों का फॉर्म यहाँ पे रिजेक्ट होने वाला है। जो बच्चा यहाँ पे फोटो में गलत कर दिया है उनका फॉर्म यहाँ पे रिजेक्ट होगा, ठीक है। और जो बच्चे सिग्नेचर में गलती कर दिए हैं उनका फॉर्म यहाँ पे रिजेक्ट होगा। बाकी सभी का फॉर्म यहाँ पे एक्सेप्ट कर लिया जाएगा। और जब ये एग्जाम आपका होना होगा ना, उसी के 20 दिन 30 दिन पहले से ही आप सभी के फॉर्म यहाँ पे एक्सेप्ट हो जाते हैं और आप सभी को ईमेल पर बता दिया जाएगा, ठीक है। क्या होगा, ईमेल पर आप सभी को बता दिया जाएगा कि आपका फॉर्म एक्सेप्ट है या फिर रिजेक्ट है। तो इसलिए आपको चिंता नहीं करना है। आप जो भी ईमेल दिए होंगे फॉर्म भरते समय आरपीएफ कांस्टेबल एसआई में, उस ईमेल को आपको चेक करते रहना है, उसी ईमेल पर आपको सारी जानकारी मिल जाएगी। तो बिना चिंता करे हुए आप सभी चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और एट फाइव की पीडीएफ लेकर आप जरूर पढ़िएगा अगर आपको सिलेक्शन चाहिए, क्योंकि आप सभी के सिलेक्शन के लिए उस पीडीएफ को यहाँ पे बनाया गया है। और साथ ही आरपीएफ कांस्टेबल एसआई की तैयारी करने वाले हर एक युवा को मैं बताना चाहता हूँ कि आपका पेपर में 120 क्वेश्चन आएगा और आपके 120 नंबर के रहने वाले हैं। वन बटे थर्ड का निगेटिव मार्किंग है, तो तुक्का आप सभी लगा नहीं सकते, तो इसलिए आपको तैयारी जो है बहुत ही अच्छी तरीके से करना है अगर आपको सिलेक्शन चाहिए तो, ठीक है। तो चलिए आज की वीडियो हमारी यहीं तक थी। नवंबर का महीना आप सबके लिए इंपॉर्टेंट है। नवंबर के महीने में आपके यहाँ पे अगर पेपर होते हैं तो अक्टूबर लास्ट तक आप सभी के एडमिट कार्ड भी यहाँ पे रिलीज हो जाएंगे। तो जैसे जो कुछ होगा मैं आपको अपडेट करता रहूँगा, तो इसलिए आप सभी चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन ऑल पर जरूर प्रेस कर लेना हमेशा इसी पल अपडेट पाने के लिए, ठीक है। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।